आज हम बात करेंगे वास्कोडा गामा के बारे में वास्कोडा गामा फैमस योड़पें ट्रेवलर एंड इस्टोरियन आपका तल को पुर्चगार से था और इसको हम जब नाम सुनते हैं वास्कोडा गामा के बारे में तो याद आ जाता है कि समंदरी रास्ता पानी का रास्ता योड़प से इंडिया तक अब रास्ता कहां से है ये वास्कोडा गामा कब निकला योड़प से कहां से आया और इंडिया ये कहां तक आया और इकब आया तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे मन्यां पर मेप भी बना रखा है आग के लिए ये आफरीका है और ये यॉरप यहां ये है एशिया ये जो पानी है इसको हम कहते हैं दि एटलांटिक ओशन आफरीका यॉरप के बिलकुल वेस्ट में दिस वाटर इस नोन ऐस दि एटलांटिक ओशन और इसके उपर हमने दो नाम रखे हैं पानी एक है ओशन एक है वेस्ट आफरीका, South Atlantic Ocean West of Europe North Atlantic Ocean और ये जो पानिस्कम करते है निzh Вас bên पुर्ए George इंडियन ओशन में इजिए तो ै ही विरीका ये इस्या है ये मिडल इस्ато ये तो हम ऐरे पास यहां पर है इंडियन ओशन जो के South असी ऐ का है और East आफरीका है और यहां पर ओशन या है उसके बिलकुल जो है वेस्ट में है इंडियन ओशन और यह एशिया के बिलकुल इस्ट में आ जाएगा जहां पर यह है पैस्विक ओशन ठीके और अब हम जानेंगे के वास्कोडा गामा कब और केसे इस ने अपना जो सफ़ा था उसका आगास किया आए 1498 में तो ये जो साल इसको हम बहुत याद करते हैं वसकोड़ा गर्मन डिसकोवर्ड सी रूट फ्रम यूरप टो इंडिया इन 1498 ठीके अब ये कहां से आया लिसन नाउ ये पहले जो यूरपन कंट्रीज के लोग थे वो यूरप से आते थे यहां पर चैना और ये इंड अरिया उनको पता नहीं था के पानी के रास्ते समंधरी रास्ते भी हम इंडिया तक जा सकते हैं क्योंके बड़ा मशचूर है मारकोपोलो जो के पहले आया था यहां पर चैना और इंडिया में ही किम फराम यूरप टो चैना और इंडिया बाई लेंड वाया था जमीनी रा यह जो है यह स्पेंट है इसके मैं करते हैं आयवेरैन प्निसुला यहां पर यह पूर्चगाल है यह भी के ध cheer HER यहां यह यह यहां पर है तो यहां पर यहونग सिटी आफूर्चगाल लेसबन तो आप यहां मैंने कहा इट्लांटिकोशन और यह है केप वर्दे यह केप वर्दे जो केंटरी है और यहां से आगे आए सीधा यहां से आप आए यहां तक यह हमारे पास है साउथ आफडिका यहां इरिज। अफरीका। और ये जो टिप है इसको हम कहते हैं केप याद कीजिएगा केप जिगराफी में मेब के लिहाँ से वो इलाइका है जमीनी केप इस लेंड पार्ट जो के पानी के बाहर पानी के तरफ उसका जो लाजमी हो डारेक्शन अब इस तरह यूँ यह जो इलाइका यह हो गया अब इस केप आफ गुड होप इसका नाम तो पहले नहीं था यह सिर्फ केप था पहले तो यह है केप इसका नाम है केप आफ गुड होप नियर केप टाउन डिसिडिया अफ साउथ आफरीका तो आप यहां आए फिर यह इस इलाइके में आए साउथ आफरीका में और यह तो केप है जिगराफी में मेप के लिहाँ से तो आपने इसके उपर नाम रखा गुद होप आपने का कि मुझे उमीद है मुझे उमीद है मुझे होप है कि यहां से आगे भी रास्ता पानी का है तोर्स इंडिया और साउथ एशिया तो बराल अभी आपका सफर यहां से स्थाच्वा यह यहां से यहां से आप निकले पुर्चगाल से यह है केप वर्दे और यहां से फिर आप आए इस तरह यह सीधा यहां तक आप आगए यह मारे पास है केप आफ गुड होप तो यहां से आपका सफर का आगास हुआ है 40.97 में यह आफरीका है और यहांप पर है केप आफ गूड होप आपने का कि मुझे अम्मीद होप है कि रास्ता यहां से आगे भी जाएगा टॉर्ड़्स इंद्या पाने का रास्ता तो इसलिए इसक kald करते हैं केप अफ गूड होप याद कीजिएगा दिना में दो फेमस केप हैं एक केप आफ गुड होप यहां है साउथ अफरीका में दूसरा है केप आफ हार्न जो के साउथ अमरिका के बिलकुल साउधरन पार्ट में जहां तक चिली और अजन्टीना वहां पर अच्छा उसके बद आप यहां से आगे निकले यहां से यू आए यहां से यू आप गए यह है मुजम्बीक यहां यहां यह कंटी यह आईलेंड इसको में करते हैं मरा गासकर यह आईलेंड है लेकिन यहां पर कंटी है मुजम्बीक आप यहां से गए उसके बद यह कीनिया यहां कीनिया से आप सीधा जो है फिर आगे आए यह मुजंबीक इसको मुझाते है मुजंबीक चनल पानी को मुझाते है और इससे बाद आप यहां आगे आए सीधा यहां इंडिया अब इंडिया का यहां मशुर एक स्टेट है किराला यह वाला स्टेट यह वाला इंडिया का काफी जो है वो अच्छा स्टेट यहां पर है अच्छा यहां जो शहर है उस शहर का नाम है काली कट अब आप बैट भाल लिस्बन से Least the Capital City of पूर्चगाल लिस्बन से आप निक ले और ये इस त्रह नाम है शहर का आली कठ इसको मुझाते हैं काली कठ काली कठ और यह स्टेट है इंडिया का किराला यह जुफ पानी है इस पानी को यह जहांपर कोस्ट डिया हैं इसको मैं करते हैं मला बारा कोस्ट मला बारा यहां पर माउंटेंज हैं गोवा किराला यहां तो जो पानी है जो कोस्टल एरिया है इसको करते हैं मला बारा कोस्ट बिकाज अफ मला बारा माउंटेंज दियर तो यह जो काली कट है यहां आकर आपका सफर खतम हुआ यहां पर यह है किराला दी स्टेट आफ इंडिया तो यहां आप आकर पहुचे और यहां जब आप आए तो वो था 4098 में आप यहां से निकले लिसमन्ट से वो था 4097 में तो 4098 में आपने डिसकोवर किया सी रूट फ्रम यूरप तो इंडिया अब यह वाला रास्त है वो इस तरह अब यहां पर कुन-कुन से जो है मारे पास एराज लगते हैं पानी के वाले से रद देखी गा यह है अटलांटिक ओशन नार्थ एटलांटिक से आप निकले साउट एटलांटिक ओशन और इंटाक्तिक ओशन उसके बद आप यहां से आए मुझंबीक मडा अगासकर कीनिया और ये मारे पास है इंडियन ओशन ठीक है सीधा आप यहां पे आए इंडिया के तरफ दैरिस कालिकट तो ये जो है समंधरी रास्ता है ये डिसकवर्ड सी रूट फ्रम यूरप टो इंडिया इन फूर्टी नाइन्टी एट और उसके बाद जो है काफी जो है वो सलसला शुरू हुआ यूरपन के लोग ट्रेड के वाले से कारोबार के लिहाज से साउथ एशा में यहां पर वो लोग का आना जाना वो शुरू हो चाहिए वो साउथ एशा में या साउथ एस्ट एशा के अंदर क्योंके लेंड के जरीए कारोबार काफी मुश्किल था और जो पानी के जरीए काफी जो है ट्रांसपोर्टेशन कम्मिनकेशन काफी वो एजी बन जाता है तो यहां से जो है फिर आना जाना स्थार्ट हो गय इंडिया से यहां जाना बिलकुल जो साउथ एफरिका इसको क्रास करना तो आपने सोचा कि भाई यहां पर जो है काफी लंबा रास्ता है उसके बद क्या हुआ यह बिल्टिश ने जो शुरू किया था यूके ने शुरू किया था एटीन फिफटी नाइन में आपने स्टा के बाद यह पानी है इसको को नहीं दो है रेड़ सी यहां पर जो पानी है Sumと अफरिका और यहां पर जो पानी है मिटरंसी सिप्का एंड यॉररप ठीके तो आपने कहा किया यह लंबा रास्ता है यह यह काफी दूर है अब इस रास्ते को ज़रा हम जो है जलदी मे कम कर द सुला यहां से आपने यह जो है बनाया किनाल इसको मने बनाते हैं सुईइस किनाल पिज़ी भी लुके दिएब 1869 में तो जब यह किनाल भूला going cadais किनाल तो यह जो रास्ता था इसको आपने छोड़ दिया गहा भाई यह लंबा रास्ता है इसको भी हम है सिसके नाल जल्दी में यहां यह काफी जो यह यह शार्ट रास्ता हो गया आप के लिए तो बराल यह वह रास्ता है जो कि डिसकोड़ किया था वास्कोडा गामा अधा फेमस यू ना यूरप एन ट्रेवलर हो डिसकोड़ सी रूड फ्राम यूरप टो इंडिया इन फॉर् आज के लिए यह काफी है मिलते हैं कसी अगले वीडियो में तब तक यह लिए अला आफेस्ट